हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। आज हम पढ़ेंगे आठवीं कक्षा की भूगोल की पाठ्य पुस्तक की दूसरे अध्याय का दूसरा भाग। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए, जिससे कि आपका सिलेबस अच्छे से कंप्लीट हो सके और आप एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें। अगर आपने इसका पहला भाग नहीं देखा तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आइए आज हम शुरू करते हैं जल। यानी कि जल जो है हमारे लिए क्या है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण संसाधन है और जल के बिना पृथ्वी पर जीवन संभव भी नहीं है, क्योंकि हम जल को, पानी को बहुत ज़्यादा यूज करते हैं। कहाँ कहाँ पे उसका यूज करते हैं, किस प्रकार से करते हैं, आइए हम इस सब के बारे में आज पढ़ते हैं। जल एक महत्वपूर्ण नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन है। यानी कि नवीकरणीय संसाधन के बारे में मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि नवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं। तो आप इसके बारे लिए आप पहली वीडियो देखें अगर आप वीडियो पर नए हैं तो। अगर आप पुराने हैं, जुड़े हुए हैं तो आपको इसका आंसर पता होगा। भूपृष्ठ का तीन चौथाई भाग जल से ढका है, यानी कि तीन चौथाई, मान लीजिए कि हमारे पास भूपृष्ठ पर चार टुकड़े हैं तो तीन टुकड़े पानी से ढके हैं, एक टुकड़ा केवल रहने के लिए है। इसे जल ग्रह कहना उपयुक्त है, यानी कि हमारी जो पृथ्वी है इसको हम क्या कह सकते हैं, जल ग्रह कह सकते हैं। लगभग 3.5 अरब वर्ष पहले जीवन आदि महासागरों से ही प्रारंभ हुआ था, यानी कि जीवन की शुरुआत कहाँ से हुई थी, जल से हुई थी। यद्यपि आज भी महासागर पृथ्वी की सतह के दो तिहाई भाग को ढके हुए हैं और विविध प्रकार के पौधों और जंतुओं को मदद करते हैं। यानी कि कितने भाग को ढके हुए हैं, दो तिहाई भाग को, यानी कि दो बटे तीन, टू बाय थ्री भाग को ढके हुए हैं और विविध प्रकार के पौधों और जंतुओं की मदद भी करते हैं। महासागरों का जल लवणीय है और मानव उपभोग के लिए उपयुक्त नहीं है। लवणीय यानी कि खारा जल है महासागरों का, हम उसको सीधे नहीं उपयोग कर सकते। अलवण जल केवल 2.7% ही है, यानी कि केवल 2.7% ताज़ा पानी जिसको हम पीने के लिए प्रयोग कर सकते हैं। और इसका भी लगभग 70% भाग बर्फ की चादरों और हिमानियों के रूप में अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड और पर्वतीय प्रदेशों में पाया जाता है। यानी कि देखिए हमारे पास पानी कितना कम है, जो पूरा पानी उसमें से सिर्फ 2.7% पीने के लिए और उसका भी 2.7 का भी 70% कि यहाँ पर है बर्फ के रूप में जमा है, जो मानव की पहुंच से बाहर है, मानव उसका प्रयोग नहीं कर सकता। केवल भौमजल नदियों और झीलों में पृष्ठीय जल के रूप में तथा वायुमंडल में जलवाष्प के रूप में पाया जाता है। मानव उपभोग के लिए केवल 1% जल है उपलब्ध है और वो कहाँ पर पाया जाता है, नदियों, झीलों और भूमि में, जिसे हम नलकूपों, ट्यूबवेलों द्वारा निकालते हैं। और कुछ जल जलवाष्प के रूप में वायुमंडल में भी पाया जाता है।
इसलिए अलवणीय जल पृथ्वी का सबसे अधिक मूल्यवान पदार्थ है, यानी कि जो अलवणीय यानी कि जो फ्रेश water है वो सबसे मूल्यवान पदार्थ है, उसकी हमें कदर करनी चाहिए, उसको बचाना चाहिए। पृथ्वी पर जल न बढ़ा जा सकता और न ही घटाया जा सकता है, इसकी कुल मात्रा स्थिर रहती है, यानी कि हम ना तो इसकी मात्रा को घटा सकते हैं ना बढ़ा सकते हैं। इसकी प्रचुरता में विविधता प्रतीत होती है क्योंकि यह वाष्पीकरण, वर्षण और वाह की प्रक्रियाओं द्वारा महासागरों में वायु, भूमि और पुनः महासागरों के चक्रण द्वारा गतिशील रहता है, जिसे आप जानते हैं कि इसे जल चक्कर कहते हैं। यानी कि जो जल है वो जल चक्कर द्वारा हमेशा क्या रहता है, स्थिर रहता है, उसकी मात्रा न घटाई जा सकती है न बढ़ाई जा सकती है। देखिए जल चक्कर के बारे में आपको थोड़ा सा बताता हूँ, आप जानते भी हैं। ये महासागर, ये सूर्य, सूर्य की रोशनी आई और जल पर पड़ी। मान लीजिए कोई भी जल का स्तर था तो जल जलवाष्प के रूप में क्या हुआ, ऊपर उठा, ऊपर उठा जाकर ठंडा हुआ, यहाँ पर क्या हुआ, संघनन हुआ, संघनन हुआ। संघनन होने के बाद बादल बने और वापस बूंदों के रूप में पृथ्वी पर आ गया। इसे ही हम क्या कहते हैं, जल चक्र कहते हैं। दोबारा फिर ये जलवाष्प के रूप में ऊपर उठेगा, फिर बूंदों के रूप में नीचे आ जाएगा। मनुष्य जल की बड़ी मात्रा का उपयोग न केवल पीने के लिए धुलाई में ही करता, वरन उत्पादन प्रक्रिया में भी करता है। यानी कि जो हमारे खेतों में हम बहुत ही ज़्यादा जल का उपयोग करते हैं, कहाँ पर, खेतों में। और बढ़ती जनसंख्या के कारण ये कम होता जा रहा है और ये जीवन स्तर बेहतर बनाने के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है जल। अगर मान लीजिए नकदी फसल है जितनी भी, मान लीजिए धान की फसल है, चाय की फसल है, उनमें बहुत ज़्यादा जल का उपयोग होता है और उस हमें इतना जल उपयोग नहीं करना चाहिए, जल की बचाना चाहिए और किसी और तरह की सिंचाई, मान लीजिए ड्रिप सिंचाई, बूंद बूंद सिंचाई का प्रयोग करना चाहिए जिससे कि हम जल को बचा सकें। जल उपलब्धता की समस्याएं, यानी कि जल की कमी कैसे है, जल को उपलब्ध हम कम क्यों है हमें, आइए इसके बारे में पढ़ते हैं। विश्व के कई प्रदेशों में जल की कमी पाई जाती है, यानी कि बहुत से देश हैं जहाँ पर जल की कमी है, या हम कह सकते हैं कि मरुस्थल एरिया भी बहुत ज़्यादा है पृथ्वी पर जहाँ पर जल बिल्कुल भी नहीं है। अधिकांश अफ्रीका, देखिए अफ्रीका में दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल पाया जाता है, कौन सा, सहारा मरुस्थल, इसलिए अफ्रीका तो मेन है जल की कमी के मामले में। पश्चिमी एशिया, दक्षिण एशिया, पश्चिमी संयुक्त राज्य अमेरिका के भाग, उत्तर मैक्सिको, दक्षिण अमेरिका के भाग और संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया अलवणीय जल की आपूर्ति की कमी का सामना कर रहे हैं। यानी कि ये देश हैं यहाँ पर जल बहुत ही कम मात्रा में है और है तो वो लवणीय जल है, फ्रेश water नहीं है।
ये देश ऐसे जलवायु प्रदेशों में स्थित हैं जहाँ अक्सर सूखा पड़ता है, यानी कि यहाँ पर जिन देशों के नाम बताए यहाँ पर सूखा पड़ता है, बारिश बहुत कम होती है। उनमें जलाभाव की समस्या अधिक बनी रहती है। इससे प्रकार जल का अभाव मौसमी तथा वार्षिक वर्षण में विविधता के परिणाम स्वरूप हो सकता है अथवा अति उपयोग और जल स्रोतों के संदूषण के कारण भी जल का अभाव हो सकता है। यानी कि अगर वर्षा ना हो, मौसमी वर्षा होती है तो क्या होगा, वहाँ पर जल बहुत ही कम देखने को कम देखने को क्या मतलब यूज करने के लिए मिलेगा ही नहीं, और अगर मिलेगा तो बहुत कम मात्रा में मिलेगा, और जितना जल है उसको ज़्यादा प्रदूषित कर दिया गया वो भी खराब हो गया है। जल संसाधनों का संरक्षण, आइए हम पढ़ देंगे हम जल संसाधनों को बचा कैसे सकते हैं। आज विश्व में शुद्ध तथा पर्याप्त जल स्रोतों की तक पहुंचना एक बहुत बड़ी समस्या बन गई है। इस क्षीण होते जल संसाधन के संरक्षण के लिए कदम उठाने चाहिए, यानी कि हमें क्या करना चाहिए, कदम उठाने चाहिए जल संसाधनों को बचाने के लिए। यद्यपि जल एक नवीकरणीय संसाधन है, तथापि इसका अति उपयोग और प्रदूषण इसे उपयोग के लिए अनुपयुक्त बना देते हैं। यानी कि जल नवीकरणीय यानी कि जल्दी जल्दी बन सकता है जल चक्र के द्वारा, लेकिन फिर भी इसका बहुत ज़्यादा उपयोग और इसका प्रदूषण इसे उपयोग के लिए ख़त्म कर देते हैं। अशोधित या आंशिक रूप से शोधित वाहित मल, कृषि रसायनों का विसर्जन और जल निकायों में औद्योगिक बहिस्राव जल के प्रमुख संदूषक हैं। यानी कि जो जल को प्रदूषित करने वाले कारक हैं उनके बारे में बताया गया है। जो फैक्ट्रियों का कचरा है, कृषि रसायन है और औद्योगिक कचरा है, ये प्रमुख जल प्रदूषक हैं। इनमें शामिल नाइट्रेट धातुएं और पीड़कनाशी, यानी कि जो नाइट्रेट धातुएं होती हैं, अमोनिया होता है, नाइट्रोजन युक्त धातुएं होती हैं, वो बहुत ही ज़्यादा जल को प्रदूषित करते हैं। इनमें से अधिकांश रसायन अजैव निम्नीकरणीय होने के कारण जल द्वारा मानव शरीर में पहुंच जाते हैं, यानी कि अजैव होते हैं और वो क्या होते हैं, निम्नीकरणीय बहुत ही कम होते हैं, तो वो मानव शरीर में पहुंच जाते हैं और जिससे मनुष्य के लिए वो जल पीने से काफ़ी हानि होती है हमें, और वो जल क्या होता है, प्रदूषित हो जाता है। वन और अन्य वनस्पति आवरण धरातलीय प्रवाह को मंद करते हैं और भूमिगत जल को पुनः पूरित करते हैं। जल संग्रहण पृष्ठीय प्रवाह बचाने की दूसरी विधि है। यानी कि देखिए क्या कह रहा है, अगर बहुत ज़्यादा पेड़ होंगे, मान लीजिए बारिश आई एक, तो क्या हुआ, जल जल्दी से बह कर नदियों में पहुंच गया और नदियों द्वारा महासागरों में, और अगर बहुत ज़्यादा पेड़ पौधे हों तो जल को बहने से रोकेंगे, जिससे जल भूमि में चला जाएगा, भूमि जल की मात्रा बढ़ेगी। और इस प्रकार से ये क्या है, जल बचाने की दूसरी विधि है, अधिक से अधिक पेड़ लगाकर भी हम जल बचा सकते हैं।
जल रिसाव को कम करने के लिए खेतों को सिंचित करने वाली नहरों को ठीक से पक्का करना चाहिए, यानी कि अधिक रिसाव न हो जिससे जल बचाया जा सके। जो नहरें बनाते हैं उनको अच्छे से पक्का करना चाहिए। रिसाव और वाष्पीकरण से होने वाली जल क्षति को रोकने के लिए जल की स्प्रिंकलरों की सिंचाई करनी अधिक प्रभावी है, यानी कि स्प्रिंकलर होते हैं फुहारे या ड्रिप सिंचाई कह सकते हैं, बूंद बूंद सिंचाई का प्रयोग हमें ज़्यादा करना चाहिए। वाष्पीकरण की दर वाले शुष्क प्रदेशों में सिंचाई की ड्रिप अथवा टपकन विधि का अधिक प्रयोग करना चाहिए, यानी कि जो मरुस्थल भाग वहाँ पर इन विधियों का ज़्यादा प्रयोग करना चाहिए और आजकल हो भी रहा है ऐसा। सिंचाई की इन विधियों को अपनाकर हम बहुमूल्य जल को संरक्षित कर सकते हैं, यानी कि बचा सकते हैं जल को। अब हम पढ़ते हैं प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन। स्कूल के बच्चे हस्तशिल्प प्रदर्शनी में घूम रहे थे, यानी कि हस्तशिल्प क्या होता है, जहाँ पर हाथ से बनाई हुई वस्तुएं आते हैं और वो मेला लगा हुआ था, स्कूल के बच्चे वहाँ पर घूमने गए हुए थे। प्रदर्शनी में वस्तुएं देश के भिन्न भिन्न भागों से एकत्रित हुई थी। देखिए जब हस्तशिल्प मेला लगता है तो पूरे देश से और कई बार तो विदेशों से भी हस्तशिल्पी वहाँ पर अपने सामान की बिक्री के लिए आते हैं। मोना ने एक थैला हाथ में उठाया और उत्साह से कहा, कितना सुंदर हैंडबैग है। अध्यापिका ने कहा, हाँ यह जूट से बना है। यानी कि मोना नाम की कोई लड़की थी, उसने एक हैंडबैग उठाया और बताया कि बहुत सुंदर है। और उनके अध्यापिका ने क्या बताया कि ये किस चीज़ से बना हुआ, जूट से बना हुआ है। और जूट भारत में सबसे ज़्यादा क्या पर होता है, पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा जूट होता है भारत में। क्या आप उन टोकरियों, दीप, छतरों और कुर्सियों को देखते हैं, वे बेंत और बांस की बनी है, यानी कि बेंत और बांस की बनी हुई टोकरियां वगैरह वहां पर आई हुई थी। और ये बांस कहाँ पर होता है, ये भारत के पूर्वी राज्यों में और उत्तर पूर्वी राज्यों में सबसे अधिक पाया जाता है। जेसी रेशमी स्कार्फ देखकर उत्साहित थी, यानी कि रेशमी स्कार्फ जो हमारा भारत में पहले रेशम काफ़ी प्रसिद्ध होता था रेशम के लिए, और आज भी रेशमी वस्त्र भारत के काफ़ी प्रसिद्ध हैं। ये खूबसूरत स्कार्फ देखो, अध्यापिका ने कहा या जैसी ने कहा था किससे और बच्चों से बताया था, और वो बहुत खुश थी उस स्कार्फ को देखकर, रेशमी स्कार्फ को। अध्यापिका ने स्पष्ट किया कि रेशम रेशम कीटों से प्राप्त होता है जो शहतूत के पेड़ों पर पाले जाते हैं। बच्चे समझ गए कि पौधों पौधे हमें अनेक विभिन्न उत्पादन प्रदान करते हैं जिनका उपयोग हम अपने दैनिक जीवन में करते हैं। यानी कि उनके अध्यापिका ने बताया कि रेशम कहाँ से प्राप्त होता है, रेशम के कीड़ों से, और वो कहाँ पर पाले जाते हैं, शहतूत के पेड़ों पर पाले जाते हैं। प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन केवल स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल के बीच जुड़े एक संकरे क्षेत्र में ही पाए जाते हैं। यानी कि उनके अध्यापिका ने क्या बताया कि प्राकृतिक वनस्पति स्थल मंडल, जलमंडल और वायुमंडल के बीच जुड़े एक क्षेत्र में पाए जाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, जैवमंडल। देखिए इसके बारे में आप पिछली क्लास में अध्ययन कर चुके हैं कि सातवीं क्लास में जलमंडल क्या होता है, वायुमंडल क्या होता है और जैवमंडल क्या होता है। इसके बारे में आप स्पष्ट रूप से जानकारी प्राप्त है।
जैवमंडल में सभी जीवित जातियां जीवित रहने के लिए एक दूसरे पर परस्पर संबंधित और निर्भर रहती हैं। यानी कि जैवमंडल में सभी जातियां, देखिए हम किस पर निर्भर हैं, पेड़ पौधों और अन्य पशुओं पर निर्भर हैं। अन्य पशु किस पर निर्भर हैं, पेड़ पौधों पर हैं। पेड़ पौधे किस पर निर्भर हैं, जल पर, वायु पर और सूर्य की रोशनी पर निर्भर करते हैं अपना जीवन जीने के लिए। इस जीवन आधारित तंत्र को पारितंत्र कहा जाता है, यानी कि इसे ही क्या कहते हैं, पारितंत्र कहते हैं। वनस्पति और वन्य जीव बहुमूल्य संसाधन है, यानी कि वनस्पति जो पेड़ पौधे हैं और उसमें रहने वाले वन्य जीव यानी कि शेर, हाथी, चीता, जितने वन्य जीव होते हैं, हिरण, वो क्या है, बहुत ही अच्छे संसाधन है हमारे लिए। पौधों से हमें इमारती लकड़ी मिलती है, यानी कि पौधों से इमारती लकड़ी होती है जिससे हम भवन निर्माण में ज़्यादा प्रयोग करते हैं। प्राणियों को आश्रय देते हैं, ऑक्सीजन उत्पन्न करते हैं जिससे हम सांस लेते हैं, फसलों को उगाने के लिए आवश्यक मृदा की सुरक्षा करते हैं, रक्षक मेखला के रूप में कार्य करते हैं, भूमिगत जल के संग्रह में सहायता करते हैं। हमें फल, लेटेक्स, तारपीन का तेल, गोंद, औषधीय पौधे और कागज प्रदान करते हैं जो आपके अध्ययन के लिए अत्यधिक आवश्यक है। देखिए ये क्या बताए गए हैं, पेड़ों के लाभ बताए गए हैं। पेड़ों से हमें क्या क्या मिलता है। देखिए सबसे बड़ा लाभ है कि पेड़ पौधे हमें क्या देते हैं, ऑक्सीजन देते हैं जिससे हम सांस लेते हैं, वायु को शुद्ध रखते हैं। फिर कागज जो है, आपकी बुक का कागज, आपकी नोटबुक का कागज, वो सब चीज़ें किससे बनती हैं, कागज किस चीज़ से बनता है, पेड़ों से ही बनता है। ये किस चीज़ में सहायता करते हैं, बाढ़ को रोकने में, भूमिगत जल को बचाने में भी सहायता करते हैं और मृदा अपरदन को भी रोकते हैं। देखिए पेड़ पौधे हमारे लिए क्या है, काफ़ी महत्वपूर्ण है, यही बताया गया है। पौधों के असंख्य उपयोग हैं और उनमें कुछ आप और भी जोड़ सकते हैं, यानी ये बहुत ज़्यादा उपयोग हैं। इन्होंने कुछ उपयोग बताए हैं, कुछ आप अपनी तरफ से जोड़िए। वन्य जीवन के अंतर्गत जंतु, पक्षी, कीट एवं जलीय जीव रूप आते हैं, यानी कि वन्य जीवन में ये, ये जानवर आते हैं किस प्रकार से, देखिए हम इसका प्रयोग करते हैं। उनसे हमें दूध, यानी कि देखिए हम पशु पालते हैं, दूध लेते हैं। मांस, देखिए कुछ लोग जो मांसाहारी होते हैं वो पशुओं का मीट भी खाते हैं। खाल और ऊन प्राप्त होती है, यानी कि ऊन हमें किस चीज़ से प्राप्त होती है, भेड़ों से, और वो भी क्या है हमारे लिए वन्य जीव हैं या पालतू पशु भी हैं। कीट जैसे मधुमक्खी हमें शहद देती है, फूलों के परागण में मदद करती है और पारितंत्र के अपघटक के रूप में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। देखिए कीट पतंगे भी हमारे लिए क्या है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। क्यों, जैसे कि मधुमक्खी से हमें शहद मिलता है और फूलों के परागण में हमारी मदद करती है। चिड़िया अपने भोजन के लिए कीटों पर निर्भर है और अपघटकों के रूप में कार्य करती है। गिद्ध मृत जीव जंतुओं को खाने के कारण एक अपमार्जक है और पर्यावरण में एक महत्वपूर्ण शोधक समझा जाता है। यानी कि गिद्ध जो गिद्ध नाम का पक्षी होता है वो क्या करता है, जितने भी पशु पक्षी जितने भी पशु मर जाते हैं उनके मरे हुए पशुओं को खाता है, इसलिए वो एक साफ सफाई के रूप में माना जाता है, अपमार्जक माना जाता है।
इसलिए प्राणी चाहे बड़े हों अथवा छोटे, सभी परितंत्र के संतुलन को बनाए रखने के लिए अनिवार्य हैं। यानी कि पारितंत्र में सबका योगदान होता है, सभी प्राणियों का। प्राकृतिक वनस्पति का वितरण। वनस्पति की वृद्धि मुख्य रूप से तापमान और आर्द्रता पर निर्भर करती है। विश्व की वनस्पति की मुख्य प्रकारों को चार वर्गों में रखा जाता है। यानी कि जो वनस्पति है वो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है और विश्व को चार भागों में बांटा गया। देखिए वन यानी कि जहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़े बड़े पेड़ पौधे पाए जाते हैं वो वन कहलाते हैं, या छोटे पेड़ पौधे हों वन कहलाते हैं। घास के मैदान यानी कि बहुत बड़े बड़े घास के मैदान होते हैं। गुलम और टुंड्रा, देखिए जो टुंड्रा है ये कहाँ पर पाई जाती है आपकी, ये वनस्पति पाई जाती है आपकी ध्रुवीय क्षेत्रों में, जहाँ पर बर्फ पड़ती है वहाँ पर टुंड्रा प्रकार की वनस्पति पाई जाती है। भारी वर्षा वाले क्षेत्रों में विशाल वृक्ष उग सकते हैं। यानी कि जहाँ पर देखिए भूमध्य रेखा के आसपास क्या होती है, बहुत ज़्यादा भारी वर्षा होती है और वहाँ पर क्या विशाल वृक्ष उगते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा वर्षा होती है। हमारे यहाँ केरल में उस साइड साउथ साइड में बहुत ज़्यादा वन पाए जाते हैं, सदाबहार वन पाए जाते हैं, वहाँ पर वर्षा ज़्यादा होती है। इस प्रकार वन प्रचुर जल आपूर्ति वाले क्षेत्रों में ही पाए जाते हैं। जैसे आर्द्रता की कमी होती है वैसे वैसे वृक्षों का आकार छोटा होता है और उनकी सघनता भी कम होती है। यानी कि जहाँ पर वर्षा कम होगी वहाँ पर कम आकार यानी कि छोटे आकार के पेड़ पौधे पाए जाएंगे और उनकी सघनता यानी कि वो मतलब कहीं कहीं पाए जाएंगे, ज़्यादा सघन नहीं पाए जाएंगे। सामान्य वर्षा वाले क्षेत्रों में छोटे आकार के वृक्ष और घासें ही उगती हैं, जिससे विश्व के घास स्थलों का निर्माण होता है। कम वर्षा वाले शुष्क प्रदेशों में कटीली झाड़ियाँ और गुलम उगते हैं। यानी कि कहाँ पर मिलते हैं, मरुस्थलों में ज़्यादातर कांटेदार झाड़ियाँ ही मिलती हैं। इस प्रकार के क्षेत्रों में पौधों की जड़ें गहरी होती हैं। यानी कि जो मरुस्थल क्षेत्र वहाँ पर पौधों की जड़ें बहुत गहरी मिलेंगी आपको। वाष्पोत्सर्जन से होने वाली आर्द्रता की हानि को घटाने के लिए इन पेड़ों की पत्तियां कांटेदार या मोमी सतह वाली होती हैं। यानी कि ज़्यादा बड़ी पत्तियों वाले पेड़ आपको मरुस्थल में देखने को नहीं मिलेंगे, छोटी छोटी पत्तियों वाले और वो भी कैसी कटीली पत्तियों वाले पेड़ पौधे आपको देखने को मिलेंगे। ध्रुवीय प्रदेशों में टुंड्रा वनस्पति, मांस और लाइकेन सम्मिलित हैं। यानी कि टुंड्रा वनस्पति कहाँ पर पाई जाती है, ठंडे क्षेत्रों में, बहुत ज़्यादा ठंडे क्षेत्रों में पाई जाती हैं। पिछली दो शताब्दियों में विश्व के जितने लोग थे इस समय उससे कहीं लोग हैं। यानी कि दो शताब्दियों से जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ी है। बढ़ती जनसंख्या के पोषण के लिए फसलों को उगाने के लिए वनों के विशाल क्षेत्र काट दिए गए हैं। इस प्रकार विश्व के वनों का आवरण तेजी से समाप्त हो रहा है और इस बहुमूल्य संसाधन के संरक्षण की तुरंत आवश्यकता है। यानी कि बढ़ती जनसंख्या से हमने क्या किया, वनों का विनाश किया है, उनको अपने यूज के लिए काट लिया है, कृषि के लिए, इमारत बनाने के लिए या अन्य यूजों के लिए हमने वनों को समाप्त कर दिया। बहुत ज़्यादा मात्रा में उनका संरक्षण करना हमारा बहुत ही ज़रूरी उद्देश्य है।
प्राकृतिक वनस्पति एवं वन्यजीव संरक्षण। आइए हम पढ़ते हैं कि वन्यजीव और प्राकृतिक वनस्पति का हम संरक्षण या उनका बचाव कैसे कर सकते हैं। वन हमारी संपदा है, पौधों जंतुओं को आश्रय प्रदान करते हैं और साथ ही पारितंत्र को भी अनुरक्षित करते हैं। यानी कि जो वन है, जो हमारे पेड़ पौधे हैं या वन है, वो क्या करते हैं, बहुत ही हमारे लिए महत्वपूर्ण है और क्या करते हैं, हमारे परितंत्र को सुरक्षित रखते हैं, उसमें संतुलन बनाए रखते हैं। जलवायु में परिवर्तन और मानव हस्तक्षेप के कारण पौधों और जंतुओं के प्राकृतिक आवास नष्ट हो सकते हैं। यानी कि अगर मानव बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप करेगा तो जलवायु में भी परिवर्तन हो सकता है, इसलिए हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। बहुत सी जातियाँ सुरक्षित अथवा संकटापन्न हैं और या कुछ जातियाँ लुप्त होने की कगार पर हैं। देखिए, जो हमने वनों का विनाश किया, उससे वनों में रहने वाली जो प्रजातियां थी पशु पक्षियों की, वो क्या हो गई है, लुप्त हो चुकी हैं या लुप्त होने वाली हैं। वनोन्मूलन, मृदा अपरदन, निर्माण कार्य, दावानल और भूस्खलन में से कुछ मानव और प्राकृतिक कारक हैं जो मिलकर इन महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधनों के लुप्त होने की प्रक्रिया को बढ़ावा देते हैं। यानी कि हम मानव देखिए मिलकर और कुछ कई बार प्राकृतिक कारणों से भी क्या होते हैं, वनों का विनाश होता जा रहा है, लेकिन मानव के कारण ज़्यादा हो रहा है। आज की मुख्य चिंताओं में से एक है अनाधिकार शिकार करने की संख्या का बढ़ना, जिससे कुछ खास प्रजातियों की संख्या खत्म हो गई है। देखिए आज क्या कर रहे हैं, बहुत से लोग शिकार के लिए विशिष्ट प्रजातियों को मार देते हैं, जैसे काला हिरण को मार देते हैं, जंगली उल्लू को पकड़ लेते हैं, जिनको वो क्या करते हैं, या तो मार देते हैं अपने उपयोग के लिए या उन्हें बेच देते हैं, जिससे ये प्रजातियां क्या हो चुकी हैं, विलुप्त हो चुकी हैं। जैसे कि भारत एशियाई चीता था जो, वो भी विलुप्त हो चुका है। पशु खाल, चमड़ा, नाखून, दांत और पंखों तथा सींगों के एकत्रीकरण और गैर कानूनी व्यापार के लिए जंतुओं का अनाधिकार शिकार किया गया है। यानी कि इनके खाल, चमड़ा आदि के लिए क्या करते हैं, इन पशुओं को मार देते हैं, जिससे इनकी जनसंख्या बहुत ही कम हो गई है। और शिकार ऐसा नहीं करना चाहिए हमें, लेकिन बहुत से लोग ऐसा करते हैं और बहुत बड़ी मात्रा में करते हैं। इनमें से कुछ जंतु चीता, शेर, हाथी, ब्लैक बक, मगरमच्छ, दरियाई घोड़ा, हिम तेंदुआ, शुतुरमुर्ग और मोर हैं। इनके संरक्षण की जागरूकता बढ़ाकर किया जा सकता है, यानी कि जागरूकता बढ़ाकर ही हम इनको बचा सकते हैं और शिकार करने वालों को रोककर इनकी जनसंख्या में वृद्धि की जा सकती है, वरना ये क्या हो जाएंगे, लुप्त हो जाएंगी ये प्रजातियां। राष्ट्रीय उद्यान, वन्यजीव अभ्यारण्य, जैवमंडल नीचे हमारी प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन को सुरक्षित रखने के लिए बनाए जाते हैं। यानी कि देखिए सरकार ने अब इनको बचाने के लिए क्या कर दिए हैं, राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य बनाने शुरू कर दिए हैं। शुरू क्या कर दिए, बना दिए गए हैं बहुत ज़्यादा। और वहाँ पर सर क्या है, शिकार करना निषेध है और बाहरी व्यक्तियों का क्या है, प्रवेश भी निषेध कर दिया गया है।
संकरी घाटियों, झीलों, आर्द्र भूमि का संरक्षण मूल्यवान संसाधन नष्ट होने से बचाने के लिए आवश्यक है। यानी कि हमें जो संसाधन नष्ट होने से बचाने के लिए आवश्यक है हमारे लिए। अगर संसाधन समाप्त हो गए तो मनुष्य जीवन अपने आप समाप्त हो जाएगा। यदि प्रजातियों की सापेक्ष संख्या को भंग न किया जाए तो पर्यावरण में संतुलन बना रहता है और विश्व के भागों में मनुष्य अपने क्रियाकलापों से अनेक प्रजाति, यानी कि देखिए मनुष्य ने क्या कर दिया है, प्राकृतिक आवासों में हस्तक्षेप शुरू करके सारी प्रजातियों में विलुप्त होने की कगार पर पहुंचा दिया, उनकी जनसंख्या में उथल पुथल मचा दी, उनके जीवन को नाश कर दिया है और अंधाधुंध शिकार करता जा रहा, जिसके कारण बहुत सी प्रजातियां विलुप्त हो गई हैं, विलुप्त होने की कगार पर हैं। जो पहले बड़े बड़े झुंडों में घूमती थी आज वो हमें दिखाई भी नहीं देती। प्रादेशिक और सामुदायिक स्तर पर हमें जागरूकता कार्यक्रमों द्वारा वानिकी वनों महोत्सव को प्रोत्साहित करना चाहिए और स्कूली बच्चों को पक्षी देखने प्राकृतिक कैंपों में ले जाने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। यानी कि देखिए हम जितना भी नई जनरेशन को सुधारेंगे उतना ही हम क्या कर सकते हैं, वन्य जीवों और वनों का बचाव कर सकते हैं, जिससे बच्चों में जागरूकता हो और वो ऐसा करने से रोकें और खुद भी रुकें जब वो आगे जाकर बड़े होंगे। इसलिए हमें ऐसा करना चाहिए। ये वनों को बचाने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम होगा। देखिए इसमें आगे क्या बताया गया कि बहुत से देशों में पक्षियों और पशुओं को मारने और उनके व्यापार के विरुद्ध है। भारत में शेरों, चीतों, हिरणों और भारतीय सारंग और मोर को मारना अवैध है। यानी कि इन जो पक्ष, पशु पक्षियों के नाम दिए गए हैं इनको मारना अवैध है और यह दंडनीय अपराध है। अगर ऐसा करता कोई पकड़ा जाता तो उसको जेल होती है और वो सारी उम्र जेल में ही बिता देता है। ये एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था का नाम दिया गया है जिसकी स्थापना की गई है पशु पक्षियों को बचाने के लिए और अनेक सूची जातियों की सूची तैयार की गई है। यानी कि ये क्या है, वर्ल्ड लेवल पर इंटरनेशनल संस्था है जो पशु पक्षियों के शिकार को रोकती है, अवैध शिकार पर प्रतिबंध लगाती है और उनको बचाने का प्रयास करती है। हमारा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता है। कल हम क्या करेंगे कि आपको इस चैप्टर की क्वेश्चन आंसर सीरीज की पीडीएफ भी उपलब्ध करवा देंगे और एक वीडियो भी आपको उपलब्ध करवा देंगे। और आप अगर वीडियो पर नए हैं तो इसके फर्स्ट पार्ट का भाग आप क्या कर सकते हैं, आप लिंक में डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। Okay, thank you.